चमबा जिले के डलहौजी में दो टीवी न्यूस चैनल के समवादाताओं पर रोजगार कारेले के अधिकारी जगदीश सिंग वचपडासी चमल लाल ने जानलेवा हमलाग कर दिया है सबसे पहले रिपोर्टर नर्दंदर सिंग बॉबी पर उस वक्त जानलेवा हमलाग किया गया जब वो किसी काम से श्रम निरिक्षिक कारेले में बैठे थे उसी समय दूसरे रोजगार कारेले में मौजूद अधिकारी जगदीश सिंग वचपडासी जिसका नाम चमन है ने आचानक आकर कुर्सी से हमला कर दिया चमबा जिले के डलहौजी में दो टीवी न्यूस चैनल के समवाद दाताओं पर रोजगार कारेले के अधिकारी जगदीश सिंग वचपडासी चमनलाल ने जानलेवा हमला कर दिया है इस बीच बीच बचाफ करने आए दूसरे पतरकार अपुर्व महाजन पर भी दोनों ने कुर्सियों से जानलेवा हमला कर दिया जिसमें दोनों पतरकारों को चोटे आई हैं इसके बाद उक्त अधिकारी अपनी कमीज खुद ही फाड कर बहार की तरफ भाग गया और पुलिस स्टेशन डलहौजी में उल्टा पतरकारों के खिलाफ जूठी F.I.R करवा दी उसी समय दोनों पतरकारों ने भी अपनी F.I.R पुलिस स्टेशन डलहौजी में लिखवा दी है जो अभी तक दर्ज नहीं हुई है पर पर चोट लगी है जो कि मैंने तो उसके साथ कोई बात भी नहीं उसके करेले में भी नहीं गया था मैं सिर्फ और लेबर इस्प्याक्टर के पास पैटा हुआ था उनके बास बात सीच चल रही थी और चानल कावे मेरे पर हमला कर दिया उसके बाद उन्होंने खुद ही अपनी शाट के बटन फाड़े और जाकर पुलिस स्टेशन में हमारे कलाब अपायर कर दी हम भी तुरंत उसी समय गये थे लेकिन हमारी अपायर जो है हमने भी अपनी कुमिनेट कर दी अपायर अभी दर्ज नहीं हुए जो अभी हो रही है तो मैं पुलिस प्रशाशन ते सब्सक्रानष और प्तर कार्पयास जो है में यहीं ग्था सब्सक्राइ करने ही निश्पक्टर कर दी ता थी ृू औ जिसमें अधिकारी जो है वो आपनी कुर्सी में नहीं बढ़ता था उसको पाम का जो है वो जो उनका चपडासी है वो देखता था उनकी गया राजरी में और कई के दिन वो गया लाता था लोगों ने वहामें इस तीजिति इसके उपर हमने खबर लगाई थी उस खबर लगन गौरतलब है कि उक्त अधिकारी और चपडासी की कुछ दिन पहले इन दोनों पत्रकारों ने लोगों से सुचना मिलने के बाद एक खबर लगाई थी जिसमें चपडासी अधिकारी के गाइब रहने पर अधिकारी की कुर्सी पर बैठ कर उसके कामकाच देखता था जिसमें बहुत खामियाव रहती थी वो खबर एकदम सही और तत्यों पर आधारित थी उस खबर के लगने के बाद से ही इस अधिकारी ने जगडा करने का मौका देख रहा था और दोनों पत्रकार नजर अंदास कर रहे थे जब पत्रकार अपुर्व महाजन द्वारा उक्त कारले में मांगी गई F.I.R. के तहट रिजिस्टर का निरिक्षन कर रहे थे जिसमें बहुत से खामिया निकल रही थी इस पर बौकला कर इस अधिकारी ने सबसे पहले दूसरे कारले में जाकर वहां मौजूदा नरिंदर सिंग बौबी पर कुर्सी से हमला कर दिया उसके बाद अपुर्व महाजन पर भी कुर्सी और घूसों से हमला कर दिया लिहाजा हमले के शिकार दोनों पत्रकारों ने पुलिस परशासन से इस हमले की निश्पक्ष जांच करके आरोपियों के हिलाफ कारेवाई करने को कहा है उसके बाद उन्होंने क्या किया जो मेरे साथ ही से होगी बार लेबर इंस्पेक्टर के साथ बैठे थे एक दम इसकी फ्रस्ट्रेट होके जब बाहर को भागे उन्होंने सीधर जाके मेरे सही होगी पर अटैक कर दिया जब इस संदर में मैं वो लड़ाई छुडाने गया तो उनके और उनके पियन दौरा मेरे पर कुर्स्चियों से वार किया गया और इस सदर पे जब हम वो अपनी शर्ट के बटन तोड़के एक दम पुलिस स्टेशन भाग गये जबकि पुलिस स्टेशन सो मीटर की दूरी पे है तो जब पुलिस टेशन भागें तो हम उनके पीछे पीछे बिल्कुल उनके साथ साथ पुलिस टेशन पहुंचे तो अभी तक हमारी कोई भी एफायर लॉज ने की गई बलकि उनकी एफायर लॉज की गई है मैं प्रशासल से यही गुहार लगाता हूँ कि जो भी एरोपी हो उनके पर कड़ी से कड़ी कारवाई की जाए जो हमारे दो भाईों पत्तरकारों पर हमला हुआ है बहुत निंजनी है जिसकी मैं निल्दा करता हूँ यह पत्तरकारों के हमला एक लोकतंतर पर हमला है ऐसे हमलों को रुप करता हूँ एहम है कि मीडिया लोकतंतर का चौथा स्तंब है पत्तरकारों पर हमला लोकतंतर पर हमला है देश को यदि मजबूत रखना है तो पत्तरकारता को मजबूत बनाए रखना होगा ब्लावजी में जो पत्तरकारों पर हमला हुआ है मैं उस हमले की कड़ी निंदा करता हूँ पत्तरकारों पर हमला लोक्चंतर पर हमला है जो की बहुत मिंदनी है मैं इस घटना की निंदा करता हूँ पत्रकारों पर हमला होना बड़ी दुखती बात है पत्रकारों पर हमला होना बहुत दुखत है इससे लोकतंतर की जड़ कमजोर हो जाएगी सही माइने में लोकतंतर के सबसे बड़े रक्षक पत्रकार ही है वे छोटी से छोटी समस्याओं को शासन प्रशासन के सामने रखते हैं और आरोपियों के खिलाव ऐसी कारेवाई होनी जाएगी जिससे की आगे कोई पत्रकार ही नहीं बल्कि किसी के उपर हमला करने की हिम्मत ना करे अब इस दो आगे कारे कर रहा था था और यहां पर इस सीट पर जहां के अलग थी हमारी बोभी जी है कैंटस है मैं उतो जानता हूं वह बैठे हुए थे विटमें जब मैं कारे कर रहा था तो अचानक अदर से इंचार साव आये आवेष्ट में जैसे लिखे कुछ मे भी जी को पकड़ लिया और उनके उपर जदा रहा था इसरे उपायi कर देले उनके साथ और साथ में उनके पियन भी उसके बाहर आइत पिर आपस इनकी लड़ा ही उई एक लड़का, कोई और था अंदर भी बहार आया, फिर चारों की इनकी आपस में लडाई भी और इंचार साहब ने इनके उपर चेर से चेर उठा के इनके उपर हमला किया और इनकी आपस में हाथ आपाई के कारण मेरे ओफिस की चेरे भी दगदर पड़ी हैं, जैसा कि आप लोग बेखी रही हैं और उसके पचार इंचार साहब यहां पर खड़े थे और अपने शल्ट के बटन फाड़े और यहां से बाहर निकल गए यह बोवी सिंग भी पहले अंदर थे क्या चैनल के लिए डलवाजे से बाबी सिंग की रिपोर्ट